हेलो गाइस तो कैसे हो आप सब लोग? आज मैं बनाने जा रहा हूँ top ten strongest mega Pokemon के ऊपर एक वीडियो। तो ये वीडियो बहुत ही अच्छी, मैंने पूरा मेहनत किया इस वीडियो को बनाने में। मैंने क्वालिटी भी अच्छी रखने की कोशिश की है। मैं मैं तो यही सोचता हूँ कि ये हमारे चैनल की बेस्ट वीडियो होएगी और मैं इतनी देर से वीडियो नहीं डाल रहा, इसलिए अब मैं वीकली वीडियो डालूँगा। और थैंक यू फोर्टी सब्सक्राइबर्स के लिए और मेरी वन ऐसी वीडियो के लिए जो हंड्रेड व्यूज़ क्रॉस कर चुकी है। मैं बात कर रहा हूँ डायनामोल्स वर्ल्ड के पार्ट टू के बारे में, उसका पार्ट फोर भी कल ही मैं अपलोड कर दूँगा। तो अभी अपने नंबर टेन की तरफ बढ़ते हैं। नंबर टेन मेगा टायरेनिटार। तो मेगा टायरेनिटार एक ऐसा मेगा मेगा एवोल्यूशन है जो कि बहुत ही कूल है। इसके नॉर्मल फॉर्म में भी और मेगा फॉर्म में ही भी। इसके नॉर्मल फॉर्म जो है वो सूडो लेजेंडरी पोकेमोन है और इसका मेगा एवोल्यूशन तो फिर स्ट्रॉन्ग होएगा ही, पर फिर भी ये नंबर टेन पे आता है क्योंकि इसके आगे और भी स्ट्रॉन्ग पोकेमोन आएंगे। तो अब बढ़ते हैं हमारे नंबर नाइन की तरफ। नंबर नाइन नंबर नाइन पे आता है मेगा गारचॉम्प। इसका डिज़ाइन तो ऑसम है, इसकी पावर भी कुछ कम ऑसम नहीं है। यह हमें सिनो में इंट्रोड्यूस कराया गया था और सिनो के चैंपियन के पास ही ये पोकेमोन है, तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। इसके जो ब्लेड्स हैं वो नाइफ की तरह शार्प है और इसकी बॉडी पे वाइट वाइट कांटे भी बने हुए हैं। तो अब मेगा गारचॉम्प की तो बात हो गई, अब बढ़ते हैं हमारे अगले नंबर की तरफ। नंबर एट मेगा मेटाग्रॉस, एक ऐसा पोकेमोन जो कि अपने फॉर्म से ज़्यादा, मेगा फॉर्म से ज़्यादा अपने मेगा शाइनी फॉर्म के लिए फेमस है। तो इसकी शाइनी की भी पिक्चर आपको स्क्रीन पे अभी दिख रही हो। भी बात हो गई, तो अब बढ़ते हैं हम अपने अगले पोकेमोन की तरफ। नंबर सेवन मेगा सैलामेंस। ये सूडो लेजेंडरी पोकेमोन्स में से सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट मेगा एवोल्यूशन में से एक है और ये इसके इसको लोग बहुत ही पसंद करते हैं, पर मुझे ये अच्छा नहीं लगता इसका डिज़ाइन, पर इसकी पावर बहुत ही अच्छी है और मैं उसको यूज़ करता हूँ एक्स वाई के गेम्स में और ये मेरे पास है एक्स वाई के गेम में। तो अब बढ़ते हैं अपने अगले नंबर की तरफ। नंबर सिक्स मेगा डायनसे, एक डायमंड जैसा दिखने वाला पोकेमोन और उसका नाम भी डायमंड जैसा है। इसका जो नॉर्मल फॉर्म है वो भी डायमंड जैसा लगता है, पर मेगा फॉर्म और भी डायमंड जैसा लगता है। और मैंने इसकी थ्योरी ये बनाई है, ये इसलिए इतना स्ट्रॉन्ग है क्योंकि अगर डायमंड किसी को चुभ जाता है तो उसको दर्द होता है और ये तो पूरा का पूरा ही डायमंड है, तो सोचो आप क्या होएगा।
तो बस ये मेरी थ्योरी है, ऑफिशियल थ्योरी नहीं है। तो अब बढ़ते हैं अपने नंबर फाइव की तरफ। Number five and number four पे आते हैं मेगा लाटियोस और मेगा लाटियास। दोनों कभी भी अलग नहीं होते, तो मैंने सोचा कि अपनी वीडियो में भी क्यों ना इनको साथ में ही रखा जाए। और हमें मेगा लाटियोस जो है वो दिखाया गया था Pokemon movie Hoopa clash of ages में। और या और लाटियोस भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। हमें ये दिखाया गया था पोकेमोन मूवी सोल ड्यू का राज में। मैंने उसका हिंदी ने बताया, इंग्लिश ने मुझे पता नहीं। और ये दोनों पोकेमोन बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, मुझे ये अच्छे लगते हैं दोनों, पर इनमें डिफरेंस कम ही है मेगा एवोल्यूशन में। और चलो अब बढ़ते हैं अपने अगले पोकेमोन की तरफ। नंबर थ्री। तो नंबर थ्री और उसके आगे के जो पोकेमोन है वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने वाले हैं और बहुत ही ज़्यादा फ़ैन फेवरेट भी। तो वीडियो पे बने रहिए। और अब हम बात करते हैं नंबर थ्री की। तो नंबर थ्री पे आता है मेगा म्यूटू एक्स, एक ऐसे पोकेमोन का मेगा एवोल्यूशन जो पोकेमोन मैन मेड है और बहुत ही ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग है। और मैं बात कर रहा हूँ म्यूटू की, और ये है मेगा म्यूटू एक्स। और म्यूटू के दो फॉर्म्स होते हैं, मेगा म्यूटू एक्स और मेगा म्यूटू वाई। तो हम दोनों की बात करने वाले हैं और मेगा म्यूटू वाई भी आगे आने वाला है। तो चलो अब हम बात करते हैं अगले पोकेमोन की, मतलब number two. Number two number two पे आता है मेगा म्यूटू वाई। तो mega Mewtwo X number three पे था, तो इसको नंबर टू पे ही होना था, सबको पता लग ही गया होएगा। और ये भी म्यूटू का ही मेगा एवोल्यूशन है, पर ये मेगा म्यूटू एक्स से थोड़ा अलग दिखता है, पर ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और बहुत ज़्यादा फ़ैन फेवरेट भी। तो इसके आगे जो पोकेमोन आने वाला है वो इससे भी स्ट्रॉन्ग और फ़ैन फेवरेट भी। तो बढ़ते हैं नंबर वन की तरफ। नंबर वन, तो नंबर वन का आपको बेसब्री से इंतज़ार होएगा, तो चलो बढ़ते हैं उसकी तरफ। हाँ, नंबर वन है मेगा रेक्वाजा। ये एक ऐसा मेगा एवोल्यूशन है जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है और मैं आपको बोल रहा था कि ये फ़ैन फेवरेट है। हाँ, ये बहुत ही ज़्यादा ही फ़ैन फेवरेट है और इसका डिज़ाइन भी कूल है, इसका शाइनी भी कूल है, सब कुछ। ये बहुत अच्छा पोकेमोन है और ये पूरे पोकेमोन्स की लिस्ट में भी नंबर टू पे आता है स्टैट्स वाइज। तो आप सोच ही सकते हैं ये कितना स्ट्रॉन्ग पोकेमोन है। और अगर गलार रीजन ना आती तो ये सबसे स्ट्रॉन्ग पोकेमोन होता मेगा एवोल्यूशन में भी और एनिमे पोकेमोन पे भी। तो yeah that's all of my video. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होएगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और मेरी पिछली वीडियोस भी देखना अगर आपने नहीं देखी। और अगर thank you for watching this video मैं कल डायनामून्स वर्ल्ड का पार्ट फोर डाल दूँगा। Bye bye see you next time and good bye.